हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है नीरज, स्वागत है आपका ITI tricks YouTube channel पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं जो अभी डीआरडीओ की वैकेंसी आई है सेप्टम 10 की टेक्नीशियन ए की जो पोस्ट है उसके लिए जो आपको एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, किस विषय से कितने क्वेश्चन आएंगे, क्या उसका सिलेबस है, सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। सेप्टम 10 का जो डीआरडीओ का एग्जाम है उसका जो सिलेबस है वह हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, आपके जो एग्ज़ाम होने वाला है डीआरडीओ का, इसमें आपको 120 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 120 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको 90 मिनट का टाइम मिलेगा। तो 90 मिनट मतलब डेढ़ घंटे में आपको 120 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो इन 120 क्वेश्चन में आपको 80 क्वेश्चन आपके ट्रेड से पूछे जाएंगे। जो भी आपका ट्रेड है, अगर जैसे मान लीजिए आपका इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है तो 80 क्वेश्चन आपको इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से पूछे जाएंगे ट्रेड थ्योरी के। और अगर आपका फिटर ट्रेड है तो फिटर से पूछे जाएंगे। अगर आपका कोपा ट्रेड है तो कोपा से आपको 80 क्वेश्चन पूछे जाएंगे ट्रेड थ्योरी के। और बाकी जो 40 क्वेश्चन बचे वो आपको यहाँ से पूछे जाएंगे, नॉन टेक बोलते हैं इसको। तो टेक्निकल क्वेश्चन आपको 80 रहेंगे और नॉन टेक के 40 क्वेश्चन रहेंगे। और इन 40 में आपको इंग्लिश लैंग्वेज का क्वेश्चन आएगा, जनरल साइंस का आएगा, रीजनिंग का आएगा, मैथ का आएगा और जीएस का आएगा। तो ये पूरा मिलाकर आपको टोटल 40 क्वेश्चन रहेगा। तो किसी सब्जेक्ट से 10-10 क्वेश्चन आएंगे, किसी से 5, किसी से 8, तो ये फिक्स नहीं रहता कि किस में कितना क्वेश्चन आने वाला है। तो टोटल आपको 40 रहेगा। ज़्यादातर रीजनिंग और मैथ का ही क्वेश्चन इसमें आपको देखने को मिलेगा। और सबसे ज़्यादा आपको जो तैयारी करनी है अपनी, तो ट्रेड थ्योरी की तैयारी आपको सबसे ज़्यादा करनी है, क्योंकि यहीं से आपका जो क्वेश्चन है वो आप सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको ट्रेड थ्योरी का अटैम्प्ट करेंगे तो आपका यह क्वेश्चन क्रैक हो सकता है। तो अगर आप जो भी ट्रेड से हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं कि हम फिटर ट्रेड से हैं या कोपा ट्रेड से हैं, तो हम आगे आने वाली वीडियो में आपको ट्रेड का भी आपको क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे और नॉन टेक का भी कराएंगे। तो आप वीडियो के कमेंट में लिख देना कि हाँ आपका कौन सा ट्रेड है। अगर आपको कोपा का वीडियो चाहिए है तो हम आपको कोपा का ट्रेड थ्योरी का आपको वीडियो दे देंगे। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वह सारे क्वेश्चन हम आपको सॉल्व कराएंगे। और ये जो सिलेबस दिया हुआ है इसका हम आपको अलग से वीडियो बनाकर बता देंगे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, तो आप वीडियो देखकर आसानी से इस एग्ज़ाम को पास कर सकते हैं। ज़्यादा समय तो नहीं है इसमें, आपके लिए कम से कम एक महीने का समय बचा हुआ है, तो एक महीने में हम आपको सारा कंप्लीट सिलेबस करा देंगे। और भी अगर आपका कोई डाउट है इससे संबंधित कुछ भी आपको पूछना है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, सारी जानकारी हम आपको रिप्लाई में दे देंगे। तो चलिए, इतना सब आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।